हर इंसान को अलग पहचान दिलाती है, हर छोटी बड़ी समस्याओं से बाहर निकालती है। न कोई रंग है, न कोई जाति है, न कोई धर्म है, न कोई मजहब है। देने वाले ने हर इंसान को दिया है। अब ये हमारे ऊपर है कि हम इसका इस्तेमाल खुद और समाज की भलाई के लिए करते हैं या दूसरे के आंसुओं में अपनी मंजिल तलाशते हैं। नमस्कार, मैं doctor R P Sonkar, assistant professor, मनोविज्ञान विभाग, वसंत कन्या महाविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय। एक बार फिर आप सभी सम्मानित अभिभावकों एवं प्रिय विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बुद्धि यानी intelligence की। आज मैं आपसे बात करूँगा कि किसी की बुद्धि के बारे में जानकारी कैसे प्राप्त की जाती है या आप अपनी बुद्धि के बारे में कैसे जान सकते हैं। मनोविज्ञान के क्षेत्र में बुद्धि मापने की कई महत्वपूर्ण एवं विश्वसनीय परीक्षण उपलब्ध हैं। इन्हीं बुद्धि परीक्षणों में से एक है सामान्य बुद्धि परीक्षण यानी जनरल intelligence टेस्ट, जिसका निर्माण पटना विश्वविद्यालय के प्रोफेसर एस एम मोहसिन ने किया था, जिस पर मैं आपसे आगे बात करूंगा। कई तरह के बुद्धि परीक्षणों को आवश्यकता अनुसार बच्चों एवं बड़ों पर यूज किया जाता है। इसका उपयोग क्वेश्चनेयर या परफॉर्मेंस के आधार पर भी किया जाता है। MOHSIN general intelligence test का यूज बच्चों के लिए किया जाता है और इसमें बच्चे के एज के आधार पर एवं उनके क्लास के आधार पर अलग-अलग बुद्धि का पता लगाया जाता है। एक सामान्य बच्चे का जो एज एवं क्लास दोनों के आधार पर लगभग समान बुद्धिलब्धि आता है, अर्थात इनके बीच में अंतर बहुत कम होता है। इसका उपयोग सामान्य एवं औसत से कम बुद्धि के बच्चों पर भी किया जाता है। एक सामान्य बच्चा वो होता है जिसकी औसत बुद्धि 90 से लेकर के 110 के बीच होती है। बच्चों की बुद्धि मापने के लिए इसके अलावा भी कई मनोवैज्ञानिक परीक्षण उपलब्ध हैं, जिसका उपयोग मनोवैज्ञानिक अपनी सुविधानुसार करते हैं। इसका उपयोग लड़कों एवं लड़कियों दोनों पर एक समान रूप से किया जा सकता है। यदि आप अपने बच्चे के बुद्धि परीक्षण कराना चाहते हैं तो आप अपने आसपास के किसी भी मनोवैज्ञानिक केंद्र या मनोविज्ञान विभाग वसंत कन्या महाविद्यालय से भी संपर्क कर सकते हैं। इसके लिए किसी भी तरह का फीस आपको नहीं देना है। इसके आधार पर बच्चे का जो परिणाम है वह वेरी सुपेरियर से लेकर के वेरी इन्फेरियर के बीच पांच अलग-अलग स्तरों पर प्राप्त किया जाता है। आप यदि रुचि रखते हैं तो intelligence के बारे में किसी भी सामान्य मनोविज्ञान की किताब या बुक से आप पढ़ सकते हैं। आज मैं एक लड़की के ऊपर किए गए डेटा के आधार पर इसके बारे में कुछ आपसे बात करूंगा। यह प्रैक्टिकल हम लोग बीए फर्स्ट ईयर के बच्चों को कराते हैं।
आइए कुछ और बात करें, इससे पहले कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें आपसे और साझा कर लूँ कि यह जो परीक्षण है जिसके बारे में आज मैं बात कर रहा हूँ, वह 9 साल 6 महीने से लेकर के 15 साल 5 महीने के बच्चे पर किया जाता है, जो class 6 से लेकर के क्लास 11th के स्टूडेंट होते हैं। इसमें कुल 6 उप टेस्ट होते हैं और सभी सब टेस्ट पर मिला करके एक सौ छप्पन आइटम्स होते हैं। ठीक है, इसका जो स्कोर रेंज है वह 0 से लेकर के 178 होता है और इस परीक्षण पर ज़्यादा स्कोर प्राप्त करना बच्चे के ज़्यादा intelligence को प्रदर्शित करता है। इसमें 40 से 45 मिनट का कुल समय लगता है और बच्चे द्वारा दिए गए रिस्पॉन्सेस को आंसर शीट पर नोट कर लिया जाता है। ठीक है, इसमें बच्चे के एज वाइज और क्लास वाइज हम उसके बुद्धि का निर्धारण करते हैं और बच्चे द्वारा प्राप्त किए गए स्कोर को ए से लेकर के ई पाँच अलग-अलग ग्रेड में कन्वर्ट किया जाता है और बच्चे के बुद्धि का जो इंटरप्रिटेशन है, जो डिस्क्रिप्शन है, ठीक है, व्याख्या जो है वह वेरी सुपेरियर से लेकर के वेरी इन्फेरियर के बीच किया जाता है। यह जनरल intelligence टेस्ट है जिसके बारे में हम एक उद्देश्य लेकर के चलते हैं। जैसे यहाँ पर उद्देश्य यही है कि मोहसिन द्वारा विकसित सामान्य बुद्धि परीक्षण का उपयोग करके बच्चे के बुद्धि स्तर का पता लगाना। ये कुछ चीज़ें हैं जो intelligence के असेसमेंट के लिए इस्तेमाल की जाती हैं या जिनका निर्धारण किया जाता है। कुछ थ्योरीज हैं जिनके आधार पर हम intelligence को और भी बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। ये कुछ टाइप्स हैं जो intelligence टेस्ट के होते हैं जिनके बारे में भी आप समझ सकते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो इंसान के intelligence को निर्धारित करती हैं, उसके, उससे संबंधित कुछ चीज़ें आप इस स्लाइड में देख पा रहे हैं। इसके साथ ही साथ एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि जब भी यह प्रैक्टिकल बच्चों को कराया जाता है या इसका एडमिनिस्ट्रेशन किया जाता है, इसमें दो चीज़ों का ध्यान आपको बिल्कुल देना है कि बच्चे की एज क्या है और बच्चे का क्लास क्या है। जैसे इस पर्टिकुलर केस में अगर देखा जाए तो बच्ची की उम्र 14 साल 11 महीने है, जबकि वह क्लास नाइन्थ की स्टूडेंट है। ठीक है, इसमें जो मटेरियल्स यूज किए जाते हैं उनके यहाँ पे नाम लिखे गए हैं जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। साथ ही साथ यह जनरल intelligence टेस्ट का क्वेश्चनेयर है जिसके अंदर टोटल 156 आइटम्स हैं जिस पर बच्चे को रिस्पॉन्स करना होता है। ये मैनुअल है जिस पर इस टेस्ट से संबंधित सभी नियमावली को विस्तार से लिखा गया है। ये आंसर शीट है जिस पर बच्चे द्वारा दिए गए रिस्पॉन्सेस को स्कोर में कन्वर्ट कर लिया जाता है। ये कुछ मेथोडोलॉजी है जिसके आधार पर इस परीक्षण को विधिवत तरीके से पूरा किया जाता है, जिसके बारे में मैंने अपने पिछले video प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस की तैयारी कैसे करें और प्रैक्टिकल फाइल्स कैसे बनाएं, हमें विस्तार से बात किया है, आप वहां से सुन सकते हैं। जब हम रिजल्ट की बात करते हैं तो बच्चे द्वारा किए गए रिस्पॉन्सेज को स्कोर में कन्वर्ट करके और मैनुअल की सहायता से उसके डिफरेंट डायमेंशंस के आधार पर एक निश्चित परिणाम के बारे में जाना जाता है। ये जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जैसा मैंने कहा कि इस परीक्षण में कुल छः उप टेस्ट हैं, जिसमें से पहला है बेस्ट आंसर, जिसमें टोटल ट्वेंटी आइटम्स हैं। पाँच मिनट में इस बच्ची को करना था, जिसपे इसने फिफ्टीन अंक प्राप्त किया है। उसी तरीके से ये दूसरा सब टेस्ट है जिसका नाम है सिमिलरिटी एंड डिफरेंसेस। इसमें कुल तीस प्रश्न है और पाँच मिनट में करना था, यानी कुल तीस में से इसने ट्वेंटी वन स्कोर गेन किया है। वहीं अगर तीसरे अगर सब टेस्ट एनालॉजी के बारे में बात करें तो इसमें टोटल फोर्टी आइटम्स हैं, जिनमें से पर्टिकुलर इस केस में बच्ची ने थर्टी स्कोर्स गेन किया है। वहीं अगर चौथे हम सब टेस्ट की बात करें एसेंशियल, तो इसमें टोटल ट्वेंटी टू आइटम्स हैं, जिसमें पाँच मिनट में इस बच्ची ने ट्वेंटी सेवन स्कोर प्राप्त किया है। वहीं पांचवा अगर जो सब टेस्ट है जिसको सेंटेंस कॉम्प्लीशन बोलते हैं, इसमें टोटल ट्वेंटी सिक्स आइटम्स हैं, सेवन मिनट में से करना था और इसमें ट्वेंटी सिक्स में से ट्वेंटी थ्री प्राप्त किया है। वहीं अगर सब टेस्ट सिक्स लास्ट की बात करें तो यह रीजनिंग है, जिस पर अट्ठारह में से तेरह अंक प्राप्त किया है, जिसको दस मिनट के अंदर करना था। इस तरीके से यदि आप देखें तो पूरे छः उप परीक्षणों में से 156 आइटम्स को सॉल्व करने के बाद सब मिला जुला करके 129 स्कोर प्राप्त किया है इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल ने बच्ची ने, जो 178 के स्कोर में से है, यानी 178 में से प्राप्त किया है 129, जो 72.47% स्कोर्स को प्रदर्शित करता है। यहाँ पर एक चीज़ आपको निश्चित रूप से समझना चाहिए कि जब हम नॉर्म टेबल की बात करते हैं तो दो चीज़ें, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि बाएं तरफ जिस बच्ची पर हमने यह टेस्ट किया है उसकी उम्र चौदह साल ग्यारह महीने थी, यानी हम एज वाइज अगर नॉर्म टेबल की बात करें तो चौदह साल ग्यारह महीने किस रेंज में आएगा, चौदह साल छः महीने से लेके पंद्रह साल पाँच महीने के बीच में आएगा। और उसका जो नॉर्म स्कोर है वह कितना है इस टेबल के आधार पर 103। इसको आपको थोड़ी देर के लिए याद करके रखना है। और वहीं यदि हम क्लास वाइज बात करें तो क्लास नाइन्थ में पढ़ने वाली बच्ची है, इसलिए क्लास नाइन्थ का जो नॉर्म स्कोर है वह 99 निर्धारित किया गया है। आगे अगर हम बात करें सेंटाइल की, तो सेंटाइल को यदि हम एज वाइज बात करें तो एज वाइज में जो कैलकुलेशन है, यानी जो कैलकुलेटेड वैल्यू है, वो आया है 126, 126। और दूसरा अगर आप देखें क्लास वाइज जो कैलकुलेटेड वैल्यू आया है वह, वह कितना है 130। यदि हम एज वाइज इस कैलकुलेटेड वैल्यू को समझें इस नॉर्म टेबल में, सेंटाइल टेबल में, तो 126 किस नियरेस्ट सेंटाइल के बीच आएगा 90, क्योंकि 90 का जो एज वाइज आप स्कोर देख रहे हैं वह 129 के नियरेस्ट कैलकुलेटेड वैल्यू है 126, यानी 126 किसके समान है 129, और 129 का सेंटाइल क्या है 90। उसी तरीके से जो क्लास वाइज कैलकुलेटेड वैल्यू आया है 130, या किसके नियरेस्ट है 131, और इसका सेंटाइल कितना है 95। तो आप इस तरीके से इसको समझ सकते हैं। और अगर हम नॉर्म टेबल को ग्रेडिंग के आधार पर समझने की कोशिश करें तो एज वाइज आपने देखा कि 126 स्कोर मिला है और 126 एज वाइज अगर हम देखें तो वह किस ग्रेड में जाता है, 113 से लेकर के 128 के बीच, यानी 126 कहाँ आएगा, 113 से लेकर के 128 के बीच आएगा। और यह किस ग्रेड में आ रहा है, बी में आ रहा है, ठीक है। तो इसीलिए एज वाइज उस बच्चे की जो बच्ची की जो बुद्धि है वह ग्रेड बी में है, क्योंकि 126 है। और 126 का जो सेंटाइल है, मैंने आपको पीछे दिखाया था, वो कितना मिला है 90, और जो ग्रेड है वो बी है, जैसा कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं। और बी ग्रेड का जो डिस्क्रिप्शन है वह नीचे आप देखिए सुपेरियर है। वहीं अगर इस बच्ची के पर्टिकुलर केस में हम देखें तो क्लास वाइज जो इसका कैलकुलेटेड वैल्यू है वो 130 आया है, और 130 का जो स्कोर है वो किसके किस रेंज में आएगा, 125 और एबव, 125 से इससे ऊपर वाले रेंज में आएगा। और इसका जो ग्रेड है वो क्या आप सामने देख पा रहे हैं, ए, और ए का डिस्क्रिप्शन जो है वो क्या होगा, वेरी सुपेरियर, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको पीछे भी दिखाया कि इसका सेंटाइल अगर 130 का देखा जाए तो वो 95 है, जैसा कि आप इस सेंटाइल टेबल में देख सकते हैं। तो 100 क्लास वाइज 130 जो कैलकुलेटेड वैल्यू आया उसके आधार पर सेंटाइल 95, ग्रेड आप देख पा रहे हैं ये, और डिस्क्रिप्शन आया वेरी सुपेरियर। यानी इस कैलकुलेशन को थोड़ा आप विस्तार से समझें, जिसके आधार पे मैंने उधर नॉर्म टेबल्स की बात की थी। एक फार्मूला इस टेस्ट का होता है जो होता है raw score minus norm score plus hundred.
यानी हम एज वाइज करते हैं या क्लास वाइज करते हैं, दोनों के लिए सेम फार्मूला है। अगर हम एज वाइज बात करें तो रा स्कोर कितना आया था 129 माइनस नॉर्म स्कोर कितना था एज वाइज 103, आप इसमें देख सकते हैं प्लस 100, तो इस आधार पे कितना हो जाएगा 126, और 126 का सेंटाइल 90, ग्रेड बी और डिस्क्रिप्शन हो जाएगा सुपीरियर। उसी तरीके से आप क्लास वाइज देखें तो फार्मूला के हिसाब से रा स्कोर 129 माइनस जो नॉर्म स्कोर है वो कितना मिला था हमें 99, आप यहाँ पर देख सकते हैं क्लास नाइन्थ के लिए तो 99 हो जाएगा माइनस 99 प्लस 100, यानी कैलकुलेटेड वैल्यू हो जाएगा 130। सेंटाइल 95 है 130 का, मैंने आपको दिखाया था, ग्रेड ए और डिस्क्रिप्शन हो जाता है वेरी सुपेरियर। इस तरीके से जो समरी टेबल मिलती है, यानी उस इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में जो हमें रिजल्ट मिला वह यह मिला कि अगर हम एज वाइज बात करें तो 126 जो आप स्कोर रेट देख रहे हैं 126 स्कोर्स के साथ सेंटाइल 90 और ग्रेड बी के साथ इस बच्ची का जो intelligence है वो सुपेरियर लेवल के अंतर्गत आया मिला है, जबकि 130 स्कोर और सेंटाइल 95 और ग्रेड ए के साथ इस बच्ची का intelligence जो लेवल है वो वेरी सुपेरियर हमें प्राप्त हुआ है। इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि बच्ची की जो एज वाइज जो अंडरस्टैंडिंग है वो सुपेरियर है, यानी लगभग 120 आईक्यू के समान है, यानी वह अपनी उम्र के आधार पर हर एक चीज़ को औसत से ज़्यादा समझती है, समझ सकती है या समझने की क्षमता उसमें है, जबकि क्लास के आधार पर उसकी बुद्धि या उसका परफॉर्मेंस और भी बेहतर है, क्योंकि हमें रिजल्ट क्या मिला, वेरी सुपेरियर, यानी उम्र के आधार पर उसकी एक बेहतर समझ तो है ही है, लेकिन क्लास के आधार पर जो चीज़ें उसको उसके क्लास में पढ़ाई जाती हैं उसको समझने की बेहतरीन क्षमता इस बच्ची के पास है, क्योंकि इसका जो परिणाम हमें मिला है वो वेरी सुपेरियर मिला है, यानी लगभग क्लास वाइज 130 आईक्यू के आसपास इसकी समझ है। ठीक है, और जब हम इस चीज़ को डिस्कस करते हैं तो यह जानने की कोशिश करते हैं कि वास्तव में कौन-कौन से ऐसे कारक हो सकते हैं जिनके आधार पर बच्ची में एज वाइज सुपेरियर और class wise very superior result हमें मिला है। तो बहुत सारे कारक होते हैं कि ये जेनेटिक भी हो सकता है या फिर सोशियो कल्चरल फैक्टर्स भी हो सकते हैं, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हो सकते हैं, या फैमिली हो सकता है, या बच्चे का इंटरेस्ट हो सकता है, या सब्जेक्ट हो सकता है। तमाम तरह की चीज़ें होती हैं जिनके आधार पर हर बच्चे का परिणाम उस अलग अलग तरीके से मिलता है। और लास्ट में जो कंक्लूज़न निकलता है वही निकलता है कि इस परीक्षण के आधार पर इस पर्टिकुलर केस में, यानी बच्ची के ऊपर जिस पर किया गया है, उसका एज वाइज जो परिणाम है वह हमें सुपेरियर मिला, यानी उसका आईक्यू लगभग 120 के आसपास है, यानी एज वाइज उसके समझने की क्षमता सामान्य से अधिक है, जबकि क्लास वाइज उसका intelligence और भी अच्छा है क्योंकि हमें वेरी सुपेरियर परिणाम मिला है, यानी इस बच्ची की अपने क्लास में जो समझ है वो बहुत बेहतरीन है, यानी लगभग 130 आईक्यू के बच्चे के समान इसकी समझ है। तो इस तरीके से आपने इसके बारे में समझा। और जाते-जाते एक चीज़ मैं आपसे और साझा करना चाहता हूँ कि बच्चे के साथ हमें किस तरह का व्यवहार बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हर बच्चा अपने आप में विशिष्ट और अद्भुत होता है। हमें ना तो उसकी तुलना दूसरे बच्चे से करनी चाहिए और ना ही उसे नीचा दिखाने की कोशिश करनी चाहिए, बल्कि उसकी अद्भुत क्षमता को पहचान कर उसके सपने को पूरा करने के लिए दिल खोलकर मदद करनी चाहिए। इससे जुड़ा कोई और आपके सवाल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर लिख सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत आभार।